प्रेगनेंसी के 7, 8 और 9 मन्त में आपके पेट के निचले हिस्से में दर्द होना या फिर आप जहां से यूरिन पास करती हैं वहां से एक दर्द होना ऐसा लगना जैसे कुछ वहां से बाहर निकल रहा एक संकूशन होना ये सब क्यूं होता है और अक्सर ये क्या हर किसी को हो पीरियेंस भी आप सभी के साथ शेयर करोंगी चलिए मैं वीडियो को स्टार्ट करी हूं मेरा नाम है श्वेता और इस चानल पर आप सभी के साथ मैं अपनी प्रेगनेंसी डिस्कुस करते हूं मेरी नॉर्मल डिलीवरी हुई है 39 प्लस सेकेंड में मेरा बेटा फिलाल 2 साल 3 महीने को है तो चलिए मैं वीडियो को स्टार्ट करेंए हुंए सबसे बड़ी बात होती है पेट के निचले हिस्सो में दढ़ देखिए प्रेगनेंस इक बार हम कंसीडर कुने करते हैं पहला ट्राइंस टिन मह होता है क्योंकि बच्किमनेंसी कह बलांटेशन होता है हो जाता है इस कारण से आपको निचले हिस्सों में दर्द की समस्या होती है अब 3-6 महिने के बीच में क्यों दर्ध होती है उस टाइम भी दर्ध होती है क्योंकि आप प्रेगनेंट हो आपके बॉड़ी में बहुत सारे हार्मोनल चेंजेंज हो रहा है बेबी का जो जहां से आप यूरीन पास करते हैं वहां दर्ध होना वहां कुछ बाहर निकलने की समस्या क्यों होती है देखिए सबसे ज्यादा यह मैटर इसले करता है क्योंकि 7-8-9 मंत के बीच में आपके बॉड़ी का बच्चे का पूरा बॉड़ी डेबलॉप है सब कुछ बच्चे का वजन बढ़ते जाता है 7-8-9 मंत के बीच आपका खुद का भी वजन बढ़ रहा है इन सब का भार आपके गुटनों पर पढ़ता है और प्रेशर कहां पढ़ता है जहां से आप यूरीन पास करते हैं वहां एक प्रेशर होना तो यह पूरी तरीके से नॉर्मल है एवरी लेडीज को प्रेगनेंसी के टाइम में उस एरिये में प्रेशर पढ़ता है और आप आप लोग बहुत बार जल्दी जल्दी यूरीन पास करने जाते हों क्यों जाते हों क्यों क्या होता है कि जो बच्चा है वो बच्चा जैसे कि आपका यूट्रस के अंदर है तो वहां पे जो बलेडर होता है उस बलेडर पे बहुत ज़्यादा प्रेसर पड़ता है जिस कारण से आपको यूरीन जल्दी जल्दी आपको जाने की फ्रिक्वेंट यूरीनेशन की प्रॉब्लम आ जाती है तो इसने ये कोई बड़ा यिसू नहीं है यह हर किसी को होता ह अब यह है कि आपको निचले जहां से यूरिन पास करते हैं उसका हम क्या करें उस एरिये में आपको क्या करना है एक पेरीनियन मसाज करनी है यह मसाज जो है वह नॉर्मल डिलीबरी में बहुत ही हेलफुल होता है इस मसाज को मैंने भी परस्नली किया था जैसे कि फोटोग्र अभी पेट में क्यूंढ रहता है उसलिए दर्ध लाता है कि पेट का आकार आपका बढ़ा हुआ होता है वजन बढ़ा रहता है इतना जद्ध घार्मॉनल चेंजी जाता है एक प्रेसर ऑ सबसे जञा ऐसा माना जाता है कि तीस दे-τιम्योंत back बच्चे का head down जाता है तो इससे भी नाभी के नीचे बहुत दर्द जहां से urine पास करते हैं वहां भी बहुत दर्द होता है देखिए एक दर्द होता है वो मैं समझ सकते हूं लेकिन जब आपको तेज दर्द हो असहनिये हो वो दर्द नॉर्मल दर्द नहीं है वैसा हो तो आ कमर के दर्द को ही बताती है तो कमर में भी दर्द होना इस केस में भी आप थोड़ा सा मसाज कर सकती है मसाज ही यहां पर एक सॉलूसन है मैं आप लोगों का ऐसा सिच्वेशन चल रहा है कि मैं आपको कुछ भी खाने पीने की सज़ेस्ट नहीं कर सकती हूं नॉर्मल थोड नॉर्मल लाइति अर जब आपकी अजिए लुजव के मज़ने लागता है तो द syndrome क्या आईगा रख क्वर्क्त आए थि वह गोता है लेवर पें काई वह बेखा वाब को सुरू होता है उसके बाद आपकी डिलीवरी होती है और जब आपके डिलीवरी हो जाती है तो आपके जितने भी यहांचे यूरीन पास करते हैं वहां दर दर ना बार बार फ्रिक्वेंट यूरीनेशन यह भी प्रॉब्लम खतम वहां का दर्ड भी कता कमर कभी दर्ब खतम पेट के निचले हिसे कभी दर्ब सारे दर्ब खतम हो जाते हैं तो आप हो जाते हों टेंशन फिलिए मिलती हूं मैं आप सबसे अगली वीडियो में एंड चैनल पर 500 प्लस प्रेग्नेंसी टिप्स के वीडियो जें उन सारे वीडियो को आप रेगुलर देख सकती है तो आपकी क्यों नहीं हो सकती है मिलती हूं मैं आप सबसे अगली वीडियो में पर तक के लिए बाबाएं टेक किया